जैन दोस्तों मेरा नामे अतुल और स्वागत है आपका अपनी डिप चनल अतुल टिक बिजार में दोस्तों TWS के मार्केट में टूक नाम का ब्रेंड काफी जाना माना ब्रेंड है और इसकी जो Clarity Series है यह काफी धूम मचा रही है बन से स्टार्ट करके 5 तगा चुकी है और रिसेंटली दोस्तों हाँ पर True Clarity 6 नाम का TWS भी लाँच हो चुका है इस TWS को पिछले 7 days से continuously हम यूज़ करें इसके regarding आपको deep में सारी जानकारी मिल जाएगी सबसे अची बात दोस्तों यहाँ पर लगती है True Clarity की यह काफी अच्छे प्रोड़क्ट तो लाँच करता ही है पर इसकी जो pricing है वो काफी super aggressive रहती है यहाँ पर जस्तों सबसे पहले इसकी battery backup के बारे में बात कर ले 80 hour का total battery backup मिलता है मुजिक के लिए 13 mm dynamic driver के साथ 3 equalizer mode का support मिलता है calling के लिए यहाँ पर 6 M.E.M.S. mic के साथ में advanced E.N.C. याने environment noise cancellation का option मिलता है 35 MS तक low latency mode में आप यहाँ पर gaming कर सकते हो IPX5 rating के साथ में TWS आता है और pass charging को भी support करता है dual pairing वगेरे भी आप इसमें इस दिनी तरीके से कर सकते हो pricing के बारे में बात करते हैं pricing आपको लग रहागा इतने सारे feature से तो 2000 के आसपास होगी नहीं दोस्तों इसकी जो price है वो 1499 है actual price और इसका जो super special offer price है 1299 है जो की टूप की website में आपको मिल जाएगा इसके सारे detail आपको description box में मिल जाएगी और इसकी जो first sale at 26th of December को Flipkart और Amazon के अंदर start हो जाएगी तो कफ बढ़िये TWS से और भी detailing में इस TWS के बारे में जानते हैं इस वीडियो में वीडियो थोड़ा से लब बहुत से time is time में वीडियो में प्लोड कर दिया जरू सी उसकरीगा जोस्तो चैनल पने हो सब्सक्राइब जरू से कर लिजिएगा अब लेकिन को भी प्रेस कर लिजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए तो चलिए फटाफट से start करते हैं अबर गोफ्स बाॉक्स जरू की का अनबोक्सिंग कर लेते हैं यहां इस तरका सौलिट बॉक्स आपको मिलता है क्लियारिटी शिक्स और क्रिस्टल किलियर कॉलिंग एक्सपिरियंस आपको इसमें मिलने वाला है बैक साइड में अगर हम देखे तो बहुत सारे specification लेके हैं detail में इसके बारे में बात करेंगे फड़ा पड़ से box को पहले हम open कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पे आपको इस तरह का setup मिलेगा box के साथ case और TWS अलग-अलग रखे मिलते हैं पर्चेसिंग के लिए ट्रूक का थैंक्स कार्ड आपको सबसे विले देखने को मिलेगा इसके बाद ट्रूक बड्स क्लियारटी 6 का यहां पर manual book मिलते हैं यहां पर टू पैर ट्रूक की ब्रेंडिंग देखने को मिलते हैं मैट फिनिश डिजाइन के साथ में आता है परसनली मुझे मैट फिनिश डिजाइन काफी बड़िया लगती क्योंकि इसमें बिल्कुल भी नहीं आते हैं यहां पर इंडिकेटर का support मिलता है पीछे अगर आप देखे तो यहां क्लास फिनिश डिजाइन के अंदर चेकरते हैं यहां पर प्रोटेक्शन पिलता है यहां पर डस्ट वगरे नहीं जा पाएगी सान क्उल्टीडे बरैनेु चैसे अंधि बनी रहेगी तो यह reflect होता है, case में हम रखके देखते हैं, यह किस तरह से दिखता है आप देख सकते हैं, यह काफी premium लगता है, बिल्कुल भी आपको यह नहीं लगता है, कि 1499 वाले यह TWS है, और अल दुस्तों यहाँ पे case और TWS की जो quality है, build quality काफी जबरदस मिलती है, design भी यहाँ पे करना है, यह quickly यहाँ पे visible हो जाएगा और जैसी आप इसे tap करोंगे, within a second यह connect हो जाता है, इसकी connectivity काफी ज़्यादा fast है, इसके अलावा दूस्तों यहाँ पे audio cadet, SBC, AAC audio cadet को यह support करता है, जो कि इस price segment के हिसाब से काफी बहतर output दे दे देता है, 3WS fully touch control के साथ में आते हो, और music को भी आप fully तरीके से touch control कर सकते हो, किसी song को आपको play or pause करना है, तो left यह right पे आप one tap करोगे, तो song play or pause हो जाएगा, और अगर आपको next track पे जाना है, तो left पे आपको double tap, और right पे अगर आप double tap करते हो, तो previous track पे जा सकते हो, इसके अलावा दू पे अगर आप 3 second तक press करके रखते हो, तो यहाँ पे आपको 3 equalizer mode का support मिलता है, जैसे कि movie mode, dynamic audio और boss boost audio का, यहाँ पे 3 equalizer mode support मिल जाता है, इसी तरीके से calling को भी आप fully touch control कर सकते हो, call receive करने के लिए one tap, और call cut करने के लिए one tap, और अगर आपको call को reset करना है, तो यहाँ पे two tap करन पड़ेगा, इस तरह से यह touch control वाले TWS है और इसका touch जो है, वो काफि responsive है, काफि अच्छे तरीके से यह work करता है, dual pairing को भी TWS support करता है, एक डायम पे दो mobile या फिर एक mobile या एक laptop को आप connect कर सकते हो, यहाँ पे battery के बारे में बात करें तो जो case है, उसमें आपको 500 mh की बड़ी सी battery provide की गई है, यहाँ पे जो TWS है, per TWS आपको 40 mh की battery मिलती है, यहाँ पे charging approximately 2 hour के आसपास totally समय ले लेता है, बड़ अगर आप TWS को एक बार fully charge करते हो, तो 8 से 10 घंटे का यहाँ पे backup ले सकते हो, और अगर आप case के साथ इसे use करते हो, तो total जो playback मिलता है, वो 80 hour के आसपास मिल जाता है, जो की इस price segment में काफी solid battery backup है, और काफी बड़िया battery backup आपको इस true clarity 6 TWS में मिल जाता है, एक चीज हमेशा याद रखी का है, जब भी आप इसे charge करते हो, तो 10 watt के charger से ही charge करेगा, अगर आपके पस 10 watt का charger नहीं है, तो आप power bank use कर सकते हो, बात करें IP rating की, तो इस price segment में, इस TWS में IP expire rating मिल जाती है, और ये test and splash proof भी है, यहाँ पे TWS जो है, यही IP rating के साथ में आते हैं, मतलब आप इसे gym में यूज कर सकते हो, चोटा मटा पसीना अगर आता है, पानी की बाशार बगर आती है, तो ये survive कर लेंगे, बट केस को समाल कर रखीएगा, क्योंकि ये IP rating के साथ नहीं आते, इस TWS का दूस्तों हमने head banking test किया है, case pagnet test भी हमने इसका किया है, और तोरुवी test में clearly pass हो जाता है, फड़ा फिर से बात कर लेते हैं, music quality के स्टी डेवलियोस के through cinematic music experience मिलता है, क्योंकि इसमें powerful 13 mm titanium speaker driver यूज किया गया है, और यहाँ पे sound quality काफी बढ़ advisor mode जो दिये हुए है, जैसे movie mode, dynamic mode और pass boost, यह music experience को next level तक ले जाते हैं, gaming के लिए स्टी डेवलियोस में up to 35ms ultra low latency mode का support मिलता है, जो भी action आप लेते हो इसे वेर करके, उसका जो audio output मिलता है, उसमें बिल्कुल भी delay नहीं मिलता है, हमने यहाँ पे स्टी डेवलियोस को वेर करक PUBG, BGMI gaming को खेला है, और काफी बढ़िया experience रहा है, कोई भी यहाँ पे delay बिल्कुल नहीं मिला है, fire आप जब भी करते हो, quickly sound आपके ear तक पहुचता है, even दोस्तों यहाँ पे footstep की जो voice है, वो बिल्कुल किलियर आती है, जिसकी वज़स से आप gaming करते समय, killing भी जादा कर सकते ह तो gaming experience भी यहाँ पे काफी बढ़िया मिलता है, फाइनली बात कर लेते हैं, calling quality के बारे में, TWS में आपको 6MEMS माइक का support मिलता है, पर TWS 3MEMS माइक का support मिल जाता है, advanced ENC यानि की advanced environment noise cancellation का option भी मिलता है, calling हमने यहाँ पे की है, काफी rust वारे area में, जहाँ पे बहुत ही ज्याद output आपको काफी बढ़िया मिल जाता है, इस price segment के हिसाफ से देखिए, तो इसका जो advanced ENC factor है, यह काफी बढ़िया वर्क करता है, तो यह तो true clarity 6 TWS का deep review video, without question आपको है, तो आप comment section में, हमें simply पूछ सकते हैं, simply दोस्तो opinion के बारे में बात करें, तो यहाँ पे भई 1299 में आपको तो इतने सारे features के साथ में तगड़ा TWS मिलती है, और टोटल प्लेबेक इसमें मिल जाता है, और भी बहुत सारे features जिसके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं, भर-बर के मिलते हैं, तो भई, यहाँ पे इस price segment के हिसाब से हम देखें, तो नहीं मिलते हैं, बट यहाँ प प्राइजिंग के साथ में, P86 को टूट ने launch किया है, औफर ग्रेप करना बिल्कुल भी मत भूले कर, description box में आपको सारी details मिल जाएगी, अगर से कोई doubt की question है, comment section में simply आप पूसकते हैं, फिलाल दुस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, ने वीडियो के साथ में तब के जहन बोलते रही है, पंदे मातरम